दिल्ली के भारत मंडपम प्रगति मैदान में आयोजित बजट पूर्व बैठक में छत्तीसगढ़ के वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने अपने सुझाव व राज्य हित के प्रस्ताव दिए। केंद्र सरकार से प्रदेश में स्टेट कैपिटल रीजन बनाने, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, रेलवे विस्तार समेत कई सुविधाओं के लिए आर्थिक सहायता मांगी है। इसके अलावा राज्य में टेक्सटाइल पार्क और मेडिकल डिवाइस पार्क की स्थापना का भी अनुरोध किया है। वित्त मंत्री चौधरी ने केंद्र को बताया कि छत्तीसगढ़ की नई राजधानी नवा रायपुर अटल नगर को देश के सबसे सुनियोजित और ग्रीन सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। राज्य के सीमित संसाधनों से सड़क, पेयजल, विद्युत सुविधा, आवास और अन्य आधारभूत संरचनाओं का निर्माण किया गया है। लेकिन नई राजधानी को रायपुर और durg bhilai के साथ मिलाकर एनसीआर की तर्ज पर स्टेट कैपिटल रीजन के रूप में आधुनिक नगरीय सुविधाओं के साथ विकसित किया जाना है। इसके लिए सूचना प्रौद्योगिकी, वित्त, बैंकिंग और ग्रीन एनर्जी के हब के रूप में विकसित करने के लिए बजट में पर्याप्त आर्थिक सहायता की जरूरत है।
आपने कुछ सजेशंस दिए, क्या कुछ रहा?
माननीय निर्मला सीतारमण जी की अध्यक्षता में आज बजट कंसल्टेशन के लिए देश के वित्त मंत्रियों के साथ, जिसमें एक मुख्यमंत्री भी सम्मिलित थे, उसमें बैठक हुई और जीएसटी काउंसिल की भी बैठक आज संपन्न हुई। दोनों पे मैंने शिरकत की छत्तीसगढ़ राज्य के वित्त मंत्री के रूप में और राज्य की ओर से महत्वपूर्ण विषयों को रखने का काम किया है। बजट डिस्कशन में हमने रखा है कि स्पेशल सेंट्रल असिस्टेंस जो पूंजीगत व्यय के लिए, कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए भारत सरकार 50 साल का इंटरेस्ट फ्री लोन देती है, उसके, उसका एक पार्ट वन है, उसमें राशि बढ़ाने की हमने अपील की है और उसका जो पार्ट टू है उसको पूरा करने के लिए जो भी नए प्रोजेक्ट लिए जाएं उससे एक रीजनेबल टाइम मिले, इसका भी हमने वकालत वहां पर किया हुआ है। इसके अलावा डीएमएफ, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, जिला खनिज न्यास के तहत जो राशि जिलों को मिलती है उसमें भी कुछ क्राइटेरिया ऐसे हो गए हैं जिसके कारण उस राशि का सही ढंग से उपयोग करने में कठिनाई आ रही है, उन समस्याओं से भी मैंने अवगत कराया। इसके अलावा नवा रायपुर अटल नगर जो छत्तीसगढ़ में ग्रीन फील्ड कैपिटल सिटी के रूप में वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है, उसके लिए अनेक प्रकार की मदद की मैंने मांग रखी है। एलडब्ल्यू एरियाज में डेवलपमेंट के लिए, अधोसंरचना विकास के लिए, सड़कों के लिए भी मैंने अनेक प्रकार के मांग रखे हैं। इस तरह के अनेक जनोपयोगी बातों को मैंने वहां पे रखने का प्रयास किया है। आयुष्मान भारत में भी रेट जो है उसे रिवाइज करने का मैंने आग्रह किया है ताकि स्टेट एक्सचेकर पर वित्तीय भार कम हो सके। इस तरह के अनेक मांगे मैंने रखी हैं और निश्चित रूप से भारत सरकार, वित्त मंत्री जी ने गंभीरता से विषयों को सुना है। जीएसटी काउंसिल की बैठक में सभी राज्यों के साथ डिस्कशंस करके, कंसेंसस के साथ कई सारे महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं ताकि आम जनता को टैक्स का भार कम से कम पड़े, व्यापारियों को कंप्लायंसेस में दिक्कतें ना आए और टैक्स टेरर की स्थिति किसी भी जगह पे किसी भी स्थिति में निर्मित ना होने पाए, कोई भी गलत ना कर सके। इसके लिए अनेक प्रकार के निर्णय लिए गए हैं। जैसे उदाहरण के स्वरूप में बताना चाहूंगा कि जो अपील के सरकार या जीएसटी डिपार्टमेंट सरकारों का, राज्य सरकारों का या केंद्र सरकार का जो अपील पे जाता है तो ट्रिब्यूनल में 20 लाख तक, हाई कोर्ट में एक करोड़ से का प्रकरण रहेगा तब तक, और दो करोड़ तक का प्रकरण रहेगा तब सुप्रीम कोर्ट तक। इससे छोटे प्रकरण हो तो सुप्रीम कोर्ट तक नहीं जाना या हाई कोर्ट तक नहीं जाना, ताकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो सके और अननेसेसरी विभाग एक ही कम राशि के टैक्स कंप्लायंसेस के लिए पीछे पड़ने के बजाय प्रोग्रेसिव वे में काम कर सके। इस तरह के अनेक महत्वपूर्ण वित्तीय निर्णय भी लिए गए हैं। बहुत ही सार्थक और महत्वपूर्ण बैठक हुई है और इसका लाभ chattisgarh जैसे राज्यों को जरूर मिलेगा। chattisgarh में में बहुत सारे रिसोर्सेस हैं। गवर्नेंस हो, माफिया राज ना हो तो सब कुछ अच्छा किया जा सकता है। पिछले पांच सालों में माफिया राज चला। अभी विष्णुदेव साय जी के नेतृत्व में गुड गवर्नेंस स्थापित करने के लिए हम लोग पूरा प्रयास कर रहे हैं और बहुत तेजी से वहां रिफॉर्म एजेंडा पर काम हो रहा है। इसलिए मेरे प्रशासनिक अनुभव भी जो रहे हैं एलडब्ल्यू एरिया में या राजधानी रायपुर में, उन सबको, दंतेवाड़ा हो या रायपुर हो, सब तरह के मेरे अनुभवों को मैंने इनवाइव करने का प्रयास किया है और भारत सरकार के समक्ष भी उसी तरह से मांगों को हमने रखा है, रिफॉर्म एजेंडेस एजेंडास को हमने रखा है और उसका लाभ निश्चित रूप से आने वाले समय में chattisgarh से राज्यों को जरूर मिलेगा।
जनता के लिए रिलीफ आएगी कुछ?
निश्चित रूप से जनता के लिए सिस्टम को सुधार करके लगातार हम काम कर रहे हैं। गुड गवर्नेंस स्थापित करने का प्रयास हर दृष्टिकोण से हो रहा है। महतारी वंदन जैसी योजनाएं chattisgarh में लागू की गई हैं, जिसमें मात्र एक महीने के समय में, के अल्प समय में पूरे सिस्टम को रिवाइज करके, स्थापित करके सत्तर लाख से अधिक माताओं बहनों को महतारी वंदन योजना अंतर्गत प्रति माह एक हजार रुपए राशि देने का काम किया गया है। भर्ती प्रक्रियाओं में भी पारदर्शिता लाने के लिए सिस्टम में सुधार करने के।